मैं तेरा शहर छोड़ जाओंगा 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 जाके तेवास पिर ना आओंगा बैठीकर मैं बरेली गारी में बैठीकर मैं बरेली गारी में बैठीकर मैं बरेली गारी में जल्दी जल्दी आओ टाइम कम है अब एक चार मिस्रे और सुन ले हादरी करता हूँ बरेली गारी इसको आप जहन में रखते हुए चार मिस्रे सुनिये कि सबसे मजबूत सबसे भारी है जे मजबूत सबसे भारी है जे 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 आता हो सारा दमाग आती की तरह है ये हमारे वल्मा हैं इनकी तो बस हमें दुआ चाहिए सुभान अल्ला तो आप बोलीगा इधर से दुआएं मिलें मेरी तंदरुस्ती बढ़ती जाएगी कि सबसे मजबूत सबसे भारी है कितनी अनमौल ये सावारी है हजरत अल्मा याकूब साब नूरी के खिताब आपने मुलाहिज़ा फरमाया हजरत ने बताया कि चार वो जमाते हैं जो सबसे पहले बगएर हिसाबों किताब के जन्नत में जाएंगी उसमें सारे लोगों से हो करके आपने ये फैसला किया बताया कि वो आलिम की जमात है हजरत सुनें देखें और मेरा इशारा देखें कि सबसे मजबूत सब पे भारी है कितनी अन्मोल ये सवारी है सबसे मजबूत सब पे भारी है कितनी अन्मोल ये सवारी है अरे लेके जाए कि सब को जन्नत में लेके जाए कि सब को जन्नत में क्यों कि ये बरैली की रेल गारी है बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब जिन्दाबाद जिन्दाबाद जंदा अबाद जंदा जंदा लेकिन आई सही थोड़ी जाईएगा उसके लिए एक काम करना पड़ेगा और वो काम क्या करेंगे आप सुनिये दुरूदों की शम्मा बोलो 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 प्यार से बोल सुभान आला दुरूदों की शम्मा लबों पर जलाओ बाद दुरूदों की शम्मा ये लबों पर जलाओ मैं काउपलेटर साब आप जानते हो कि मेरा आपका तालमेल बोग अच्छा है उसे बरकरार रखे दो रूरतों की शम्मा लबों पर जलाओ अंधेरा मिटाने हुदूर आ रहे है दो रूरतों की शम्मा लबों पर जलाओ दो रूरतों की शम्मा लबों पर जलाओ अंधेरा मिटाने हुदूर रहे है मसलत में नाते नभी गुन गुनाओ मसलत में नाते नभी गुन गुनाओ मुकातर बनाने हुदूर रहे है दो रूरतों की शम्मा लबों पर जलाओ अंधेरा मिटाने हुदूर रहे है दो रूरतों की शम्मा अंधेरों में कुम जो कहीं हो गई है अंधेरों में कुम जो कहीं हो गई है जो मा आईशा को नहीं मिल रही है अंधेरों में कुम जो कहीं हो गई है जो मा आईशा को नहीं मिल रही है अंधेरों में कुम जो कहीं हो गई है जो मा आईशा को नहीं मिल रही है अधे महां में को जो कई हो गई है जो जो आईशा को नहीं मिल रही है जो जो आईशा को नहीं मिल रही है खोदा की कसम से खोदा की कसम में आपे मिले रिख व सुई कोदा की कसम आपे मिले की व सुई कियो कि अब मुस्कुराने हुजूर रहे है अब मिलेगी वसुरी कि अब मुस्कुराने हुजूर रहे मसालत मिनाते हदराद एक शेर और हादरी करता हूं मुलाइदा फरमाएं और उम्मीद करता हूं कि यह शेर आपको पसंद आएगा तवज्जो दें और मुहब्बत के साथ एक बार और अगर समझ गए आप तो यकिन जानो इसके बात जो मैं आपको सुनाओंगा वो बहुत ही आपके लिए बिल्कुल एक नया अंदास होगा सुने मैं हादरी कर रहा हूं देखे पहले शेर को किया बंद दुश्मन ने जब उन पे पानी किया बंद दुश्मन ने जब उन पे पानी तो शाबीर की बोली तिश्ना दहानी किया बंद दुश्मन ने जब उन पे पानी तो शाबीर की बोली तिश्ना दहानी क्या मुझे पानी बंद करते हो ना दाना मुझे क्या समझते हो तो एक हराम पूर मुकरिर खतीब जो न किसी भी हिस्से से न वो नायक है न जिक्र करने वाला है बलकि हर एतबार से आप देखो तो वो खलनायक दिखाई देगा जाहिल दिखाई देगा अब आप समझ गये होंगे वो नालायक केता है माजला सुम्मा माजला की अमाम हुसैन करबला में मौताज थे माजला माजला मुझे मेरबानी सब काम कीजिए लेकिन जरासा गुफ्तगू नहों अगर हो भी तो कम से कम मुझ तक न पहुँचे हादरी करता हूँ किया बंद दुश्मन ने जब उन पे पानी तो शाल पीरी की बोली तिशना दहानी किया बंद दुश्मन ने जब उन पे पानी तो शाल पीरी की बोली तिशना दहानी लिए अपने हाथो लिए अपने हाथो में अब चाम का उसर में अब चाम का उसर हमें भी पिलाने हुदू ना ने में अब चाम का उसर हमें भी पिलाने हुदू रहे तो रूर्टों की शम्मा लब लब पर जलाओ हदरात अलाम बहुत बड़ा है वक्त की किल्लत दामनगीर है हमारी जमात का वो अजीम खतीब जिसे खतीब अलहिंद हदरत अल्लामा मौलाना कारी इम्तियाज रजा साब बरकाती जो मिम्मर नूर पे तश्रीफ फरमा हैं संभल से चल करके आप बिलकुल अपनी आन बान शान के साथ मिम्मर नूर पे जल्वा फरमा हैं मेरे बाद आपके खताब पुरनायाब से हमें और आपको अपने कल्ब को मनोगरों मचला करना है सुनें मैं मक्ता सुन लीजे फिर कभी आऊंगा इंशालला अगर आपने मौका दिया तो मकमल कलाम आप तक पूँचेगा बस मक्ता मुलाइजा आप फरमा ले हादरी करता हूँ निगाहों में हसान नकीब आजम हिंदुस्तान ने अभी आपको बताया बिल्कुल लाइन डूर को इतना नाप तोल करके इन्होंने लगाया था कि यकिन जाने अधूरे पे कार दिया इन्होंने अभी मुफ्तिया आजम हिंद अलेह रहमा और हदरते हसन रजा खाँ साहब कि बलादामत पर कातों मलकुजी यह तमाम तर अजीम शख्सियतें बाकी थी लेकिन नकीब साहब ने वक्त की किलत को देखा और अपने आपको वहीं पे ठेहरा दिया मैं हादरी करता हूँ देखे निकाहों में हसा निकाहे मुकदर जोर से जोर से जोर से बोल दो निकाहों में हसा निकाहे मुकदर है मशूर दुनिया में नाते सुना निगाहों में हसान का है मुकातर है मश्यूर दोनिया में नाते सुना कर निगाहों में है मश्यूर दोनिया में नाते सुना करे है मश्यूर दोनिया में नाते सुना करे नसी में हजी को भी लगता है ऐसा नसी में हजी को भी लगता है ऐसा अरे नसी में हजी को भी लगता है ऐसा के चादर उड़ाने फिल लगता है ऐसा नसी में हजी को भी लगता है ऐसा के चादर उड़ाने हुदूर आ रहे तो रूतों की शम जन्यत से हुबसुर्ण जन्यत से खूबसुर्ण तैबा मेरे नभी ता जन्यत से खूबसुर्ण चल्ड नवे नभी का चल्ड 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 नभ जहरंगे से खुम सुना तर्हें में बीर्वी का हरसु नजर है आता हरसु नजर है आता हरसु नजर है आता जल्वा मेरे नजर है आता जल्वा मेरे नजर है आता हरसु नजर है अब एक शेर आप तक पहुंच रहा है जो शेर में मैं कह रहा हूँ बस वही काम आप कर दीजिये मैं समझ जाओंगा कि देहली संगम बिहार के लोग बहुत समझदार है अब मैं शेर पढ़ता हूँ देखिएगा हर दुष्मने नबी का नबी का हर दुष्मने नबी का हर दुष्मने नबी का दिल का पुटा पुझाए हर दुष्मने नबी का हर दुष्मने नबी का कोई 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 अगर लगाते क्या नारा मेरे नबी भाइया भाइया बस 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 एक आखरी शेर सुने आप एक आखरी शेर रोजे की जानियों को रोजे की जानियों को हम चुम ले तो बिदे आखरी शेर रोजे की जानियों को रोजे की जानियों को हम चुम ले तो बिदे आखरी शेर रोजे की जानियों को चुमा मता सुनिये सेराब हो रही है सेराब हो रही है किसमत नसीम अपनी सेराब हो रही है सेराब हो रही है किसमत नसीम अपनी पेश नजर है मेरे पेश नजर है मेरे अरे अरे दर्या मेले लभी आ चाहराब से खुब सुराब ना रहे